Hello friends, welcome to my Study Fit of Physical Education channel. दोस्तों, जैसे कि आपका एग्जाम BPSC TRE 3 का बहुत ही कम टाइम अब बचा हुआ है, इस टाइम में मैं आपको ऐसे क्वेश्चंस को रिवाइज करा रही हूँ जो आपके एग्जाम्स में हंड्रेड परसेंट आने का चांस है, और क्वेश्चंस जो मैंने भी प्रैक्टिस कराया हुआ है वहीं से आएंगे। आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, जो मैं करा रही हूँ उसको करते जाइए। जैसा कि आज के सेशन में पंद्रह एमसीक्यू क्वेश्चन है दोस्तों, मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा है, जितना मुझे मिल रहा है उतना मैं ज़रूर कोशिश करूँगी एंड दोनों टाइम वीडियो अपलोड करने की कोशिश करूँगी कल से। तो जैसा कि मैंने इंग्लिश हिंदी दोनों में क्वेश्चंस लाया हुआ है, तो आप अच्छे से यहाँ पे प्रिपरेशन कर सकते हैं। एक एक क्वेश्चंस को मैं एक्सप्लेन करते हुए आपको उसके बारे में जड़ तक पहुंचा दूंगी। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। और परीक्षा के इक्कीस तारीख को आपको परीक्षा है, बीस तक मैं बहुत सारी चीज़ों को कवर करा दूंगी जो आपके एग्जाम में कोई टेंशन ना होगा। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। यहाँ पे हमने आपको दिया है जैसे कि प्रीवियस फिजिकल एजुकेशन के सालों क्वेश्चन प्रीवियस ईयर, जितने ही प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, चाहे भारत के किसी भी स्टेट में, वहाँ से क्वेश्चंस लिए गए हैं। तो आप सभी का डिमांड था कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो अभी सभी स्टेट में पूछे गए हैं इससे पहले, वो सभी क्वेश्चंस को उठा करके मैं आपको सॉल्व कराऊँ कि किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। ज़्यादातर रिपीट हो जाते हैं क्वेश्चंस। तो दोस्तों क्वेश्चन है यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर वन है कि कौन सा पदार्थ है जो पाचन आरंभ करता है। तो जैसा कि मैंने आपको डाइजेस्टिव सिस्टम में विच सब्सटेंस इनिशिएटेड डाइजेशन, दोस्तों जैसा कि मैंने बताया हुआ है कि जो भोजन का पाचन प्रारंभ हो जाता है वह हमारे मुख से ही हो जाता है, और भोजन का पूर्ण पाचन और अवशोषण कहाँ पे होता है, छोटी आंत की, छोटी आंत में। और छोटी आंत की जो विलाई होती हैं उसमें अवशोषण होता है। मैंने आपको डिटेल में बताया हुआ है, डाइजेस्टिव सिस्टम में आपके जाके देख सकते हैं। तो कौन सा पदार्थ जो पाचन आरंभ करता है, मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चंस का आंसर देने के लिए भी टाइम दे रही हूँ, पिछले वीडियो जैसा फटाफट आंसर नहीं बता रही हूँ। तो क्वेश्चन का आंसर देते जाइए और देखिए कितने मार्क्स आपका बन रहे हैं, कौन सा क्वेश्चन आप नहीं कर पा रहे हैं।
तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, आप सभी ने टिक कर दिया होगा। यहाँ पे मैंने बीपीएससी में जैसे पूछा जाता है पांच ऑप्शन, उसी तरह मैंने पांच ऑप्शन लाया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा लार ग्रंथि, क्योंकि हमारे मुख में सैलिवरी ग्लैंड होती है। ठीक है, राइट आंसर क्या हो जाएगा, सैलिवरी ग्लैंड यानी कि लार ग्रंथि। मुख में सैलिवरी ग्लैंड होती है जिससे जो हमारी मुख होती है, लार ग्रंथि का कार्य क्या है, यह भौतिक और रासायनिक दोनों गुणों से पाचन क्रिया में सहायक होता है। तो यहाँ पे जैसे ही मुख में जाता है, हम दांत से उसे चबाते हैं, भौतिक पाचन होता है। जब हम हमारा जो लार ग्रंथि होता है उससे टायलिन नामक एंजाइम एंड लाइसोजाइम एंजाइम निकलता है। तो टायलिन एंजाइम जो होता है, चबाने के बाद, भौतिक पाचन के बाद टायलिन एंजाइम हमारे भोजन के साथ मिलता है, जिससे भोजन लुगदी बन जाता है। चबाते हैं उसमें मिल करके हमारे आइसोफेगस यानी ग्रास नली में जाता है, जिससे आसानी से जा सके। तो दोस्तों जैसा कि टायलिन एंजाइम जो होता है, लार ग्रंथि में मुख में टायलिन एंजाइम निकलता है जो कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है तथा स्टार्च को माल्टोज में बदलता है। इसलिए टायलिन एंजाइम को सैलिवरी सैलिवरी एमाइलेज भी कहते हैं, याद रखिएगा। और जो आपका है सैलिवरी ग्लैंड, लार ग्रंथि से लाइसोजाइम एंजाइम भी निकलता है। लाइसोजाइम एंजाइम क्या करता है, यह भोज्य पदार्थों के साथ आए हुए हानिकारक बैक्टीरिया को मारने का काम करता है। जैसे ये लाइसोजाइम एंजाइम जो होते हैं हमारे आंसू, लार और पसीना में ज़्यादा पाए जाते हैं। तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा, भोजन का पाचन मुख से प्रारंभ होता है। तो मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ, यही आपका लास्ट ये है, उसके बाद प्रैक्टिस नहीं मिलेगा आपको। तो जैसे कि मुख से ही पाचन प्रारंभ होता है, तो लार ग्रंथि के टैलिन एंजाइम से, टैलिन एंजाइम क्या करता है, कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है। कार्बोहाइड्रेट यानी कि स्टार्च को माल्टोज में बदलता है। उसके बाद कहाँ जाता है भोजन, उसके बाद जाता है आमाशय यानी स्टोमच में। स्टोमच में जब जाता है तो वहाँ भोजन का किससे मुलाकात होता है, स्टोमच में जो आमाशय में जो है जठर ग्रंथि होती है, गैस्ट्रिक ग्लैंड, और जठर ग्रंथि से जठर रस यानी गैस्ट्रिक जूस निकलता है। और गैस्ट्रिक जूस में एचसीएल यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड एंड बहुत सारे एंजाइम जैसे पेप्सिन, रेनिन, गैस्ट्रिक लाइपेज निकलता है। तो आमाशय में जो एचसीएल होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, वो भोजन के साथ आए हुए जहरीले पदार्थों, कीटाणुओं, कंकड़ पत्थर को गलाकर नष्ट करने में कर देता है और निष्क्रिय एंजाइमों को सक्रिय बना, एंजाइमों में बदलने का कार्य करता है एच सी एल। और, और आमाशय यानी स्टोमच में एंजाइम जैसे पेप्सिन, रेनिन, गैस्ट्रिक लाइपेज होता है और म्यूसिन होता है। तो पेप्सिन जो होता है वो एच सी एल की उपस्थिति में प्रोटीन से संबंधित भोज्य पदार्थों पर क्रिया करके प्रोटीन को पेप्टोन में बदलता है, याद रखिएगा। और आमाशय से कौन सा enzyme? Rennin enzyme. Rennin enzyme जो होता है दूध को कैसीन में बदलता है, ठीक है, इसे दूध को कैसीन में बदलता है। और रेनिन जो होता है वो नवजात शिशु में ज़्यादा पाया जाता है। और यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं होता है, याद रखिएगा, आमाशय में कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं होता है। तथा प्रोटीन तथा वसा के पाचन की शुरुआत होती है कहाँ पे? आमाशय यानी स्टोमच में। तीसरा होता है आमाशय में एंजाइम गैस्ट्रिक लाइपेज, जो कम मात्रा में उपस्थित होता है, ये फैट यानी लिपिड को पचाता है। और क्या होता है? म्यूसिन स्रावित होता है आमाशय में। म्यूसिन जो होता है वो आमाशय की आंतरिक दीवारों पर परत बनाकर एच सी एल के प्रभाव से रक्षा करती है, नहीं तो एच सी एल आमाशय की दीवार को काट सकता है। जैसे कि हमें जब भूख लगता है, आमाशय से भोजन दो तीन घंटे में ख़त्म हो जाता है, उसके बाद जो एच सी एल होता है वह आमाशय की आंतरिक दीवारों को काटने लगता है, जिससे हमको लगता है कि भूख लग रहा है। आप अपने आम भाषा में कहते हैं कि पेट में चूहे कूद रहे हैं। तो उस कंडीशन में हमारे आमाशय की दीवारों की रक्षा कौन करता है? म्यूसिन करता है, ठीक है। और उसके बाद आमाशय से भोजन जाता है छोटी आंत में। तो छोटी आंत में जाते समय छोटी आंत के तीन भाग होते हैं, डेडुनम, जेजुनम, इलियम। तो डेडुनम वाले भाग में पित्तरस, पित्ताशय नली और अग्नाशय नली जुड़ी होती है। तो पित्ताशय नली से पित्तरस आकर के भोजन में मिलता है। अग्नाशय नली से अग्नाशय से एंजाइम स्रावित होती है, एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन। तो एमाइलेज जो है कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदलता है। लाइपेज जो है पित्तरस के साथ मिल करके फैट को, वसा को पचाने में मदद करता है, यानी फैट को फैटी एसिड और ग्लिसरीन में परिवर्तित करता है। जो ट्रिप्सिन होता है वह गैस्ट्रिक जूस के साथ मिलकर प्रोटीन को पचाने में मदद करता है। एंड उसके बाद जाता है भोजन छोटी आंत, छोटी आंत में पहुंच गया। और इसी प्रकार भोजन का पूर्ण पाचन होता है छोटी आंत में। उसके बाद पचे हुए भोजन का पूर्ण अवशोषण भी होता है छोटी आंत में। पूर्ण अवशोषण भी कहाँ होता है? छोटी आंत में, छोटी आंत के बिलाई में। तो भोजन का अवशोषण जो है पूर्ण अवशोषण और पूर्ण पाचन छोटी आंत में होता है। दोस्तों याद रखिएगा, औषधियों और एल्कोहल का जो अवशोषण होता है, पूरे डीपली मैं बता रही हूँ, जो औषधि या एल्कोहल होता है उसका अवशोषण आमाशय यानी स्टोमच में होता है, और पचे हुए भोज्य पदार्थों का पूर्ण अवशोषण छोटी आंत में। और जल और खनिज पदार्थों का अवशोषण यानी मिनरल्स और जल का जो अवशोषण होता है, पानी, नमक, ग्लूकोज को सोखना ये किसका काम होता है? बड़ी आंत का, जिससे शरीर की, जिससे कि शरीर में इसकी मात्रा संतुलित बनी रहे। ठीक है, उसके बाद स्वांगीकरण होता है, यानी पचे हुए भोज्य पदार्थों को शरीर की कोशिका उपयोग करती है, उसी को स्वांगीकरण बोला जाता है। फिर उसके बाद जो अवशिष्ट पदार्थ बचे होती है, अनपचा भोजन, वो रेक्टम के द्वारा बाहर निकल जाता है। इस प्रकार भोजन के पाचन के पांच प्रक्रिया होते हैं: अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वांगीकरण एंड निष्क्रमण। I hope कि आपको पाचन प्रक्रिया पूरा समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टू, कि ग्लूटस मैक्सिमस मांसपेशी स्थित होती है। तो आप सबको पता है, इसका राइट आंसर आपने दे दिया होगा कि ग्लूटियस मैक्सिमस मांसपेशी मसल्स जो है, gluteus maximus muscles is located in, तो ये कहाँ पे होता है दोस्तों? हमारे हिप में होता है, ठीक है, कुल्ले में होता है, जो सबसे लार्जेस्ट मसल्स है हमारी बॉडी की। लार्जेस्ट यानी सबसे बड़ा, और लॉन्गेस्ट बोलेगा तो सबसे लंबा। लार्जेस्ट और लॉन्गेस्ट में अंतर है, आप जानते हैं। लार्जेस्ट मतलब सबसे बड़ी मसल्स है हमारे शरीर की, हिप की, ग्लूटियस मैक्सिमस। लॉन्गेस्ट यानी सबसे लंबी मसल्स है सार्टोरियस हमारी जांघ की, याद रखिएगा, जिसे टेलर मसल्स भी बोला जाता है। तो आपने देख लिया जो ग्लूटियस मैक्सिमस मांसपेशी है वो हमारे कुल्हे में है। यहाँ पे आपको देखना है कि पेक्टोरलिस मेजर मसल्स जो है वो सीने के पास होती है, पेक्टोरलिस मेजर, इसे थ्रोइंग मसल्स बोला जाता है, ठीक है। एंड बाइसेप्स मसल्स ऊपरी बाह में और ट्राइसेप्स मसल्स बाइसेप्स के पीछे, डेल्टॉइड हमारे कंधे में। एंड हमारे हृदय में तीन हृदय तीन मांसपेशियों से बनी होती है, epicardium, myocardium, endocardium. Latissimus dorsi muscle जो है कमर के पास से ऊपर पीठ पर, ठीक है। ये सब के बारे में मैंने मसल्स वाले वीडियो में अच्छे से बताया हुआ है, इसलिए यहाँ पे नहीं बताऊंगी। सबसे मजबूत मसल्स होती है दोस्तों हमारे निचले जबड़े की मसेटर मसल्स, और सबसे छोटी मसल्स होती है कान की स्टेपीडियस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वसा में घुलनशील विटामिन नहीं है? क्वेश्चन आपको इजी है बट बार बार पूछ लिया जाता है, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा। सरल क्वेश्चन जहां आप गलती करेंगे वहां पे आप मार खा जाएंगे। तो which of the following is not a fat soluble vitamin? तो यहाँ पे विटामिन को दो भागों में आपको बता गया है, fat soluble and water soluble. वसा में घुलनशील विटामिन एंड जल में घुलनशील। सबसे पहले आप जल में घुलनशील याद कर लीजिए। जल में घुलनशील विटामिन है बी, सी और एच, उसके अलावा सब वसा में घुलनशील है। वसा में घुलनशील विटामिन को याद करने का मैंने सूत्र बताया हुआ था आपको, कीड़ा, ठीक है, के ई ठीक है, कीड़ा मैंने बताया हुआ था, के ई डी ए, ठीक है, के ई डी ए, ये आपका हो जाएगा फैट सोल्यूबल विटामिन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि विटामिन ए जो है ये फैट सोल्यूबल विटामिन है, विटामिन ई जो है फैट सोल्यूबल विटामिन है, जबकि विटामिन बी जो है वह वाटर सोल्यूबल विटामिन है। तो यहाँ पे पूछ क्या रहा है, which of the following is not a fat soluble vitamin. इसमें से कौन वसा में घुलनशील विटामिन नहीं है, है और नहीं है में क्वेश्चन में जरूर ध्यान दीजिएगा, इसे बहुत फंसते हैं लोग। तो यहाँ पे बी, सी और एच वसा में घुलनशील विटामिन नहीं है, वो जल में घुलनशील विटामिन है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number B, vitamin B. दोस्तों विटामिन की खोज सबसे पहले लुनिन ने अठारह सौ इक्यासी में किया था, लेकिन विटामिन का नामकरण किया था सबसे पहले उन्नीस सौ बारह में फंक ने। और दोस्तों ये भी जान लीजिए कि भोजन जो विटामिन्स होते हैं वो वृद्धिकारक तत्व, ग्रोथ फैक्टर इसको बोला जाता है, सुरक्षात्मक भोज, क्योंकि जो विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं ये इसका ये ऊर्जा नहीं प्रदान करते, ये सूक्ष्म मात्रा में मानव शरीर में उपस्थित होते हैं। विटामिन जो है ऊर्जा प्रदान नहीं करता, परंतु अन्य ऊर्जा प्रदान करने वाले पदार्थों के निर्माण में और उनके सही उपयोग में नियंत्रण करते हैं, अर्थात उपापचयी क्रियाओं को संचालन के लिए आवश्यक होते हैं विटामिन्स, इसीलिए इसको वृद्धि तत्व या ग्रोथ फैक्टर कहते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का गठन किस वर्ष हुआ था? तो आईओसी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का जो गठन हुआ था 25 जून। क्वेश्चन का आंसर आप दीजिए दोस्तों, आपके लिए मैं टाइम दे रही हूँ। तो 25 जून अठारह सौ चौरानबे में आईओसी का गठन हुआ था। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? Which in which year was the International Olympic Committee formed? यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों 25 जून अठारह सौ चौरानवे। 25 जून अठारह सौ चौरानवे में बैरन पियरे डी कुबर्टिन के द्वारा पेरिस के सरबोर नामक स्थान पर यह सभा कांग्रेस के एक सम्मेलन द्वारा इसकी स्थापना किया गया था, जिसके तहत अठारह सौ छियानवे में प्रथम आधुनिक ओलंपिक खेल एथेंस के पैनाथोनिक स्टेडियम में खेला गया। और इस प्रकार आधुनिक ओलंपिक खेल के पितामह कहे गए Baron Pierre de Coubertin. IOC का मुख्यालय लोसाने स्विट्जरलैंड में है। अब प्रथम अध्यक्ष बने थे श्री बाइक्लास यूनान के। अब वर्तमान अध्यक्ष हैं आईओसी के थॉमस बाक, जो, जो एक तलवारबाजी भी हैं। दोस्तों आईओसी में जो होता है वह इसमें एक अध्यक्ष होता है आठ साल के लिए और दो उपाध्यक्ष होते हैं। और भारत की तरफ से सदस्यता प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति हैं आईओसी में सर दोराबजी टाटा 1920 में। उसके बाद जी डी सोंधी भी 1932 में, राजा भरिंदर सिंह भी उन्नीस सौ सैंतालीस में बने। अब प्रथम महिला इसकी सदस्य बनी नीता अंबानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि प्रतियोगिता में विषम टीमों की संख्या होने पर ऊपरी अर्ध में बाई देने का सूत्र क्या होगा? What will be the formula for giving byes in the top half when here are odd number of team in the tournament? यदि टूर्नामेंट में टीमों की संख्या ऑड है, विषम है, तो ऊपरी अर्ध में बाई देने का सूत्र क्या होगा दोस्तों? तो जैसा कि हमने बताया था टूर्नामेंट में को मैंने शॉर्ट में अच्छे से आपको पढ़ाया हुआ है कि जब सम संख्या हो तो बाई देने का सूत्र होता है एन बी अपान टू, ऊपर नीचे सेम सेम होंगे। बट जब विषम संख्या ऑड नंबर होगा उस कंडीशन में ऊपर की हाफ में और नीचे की हाफ में बाई देने का सूत्र होता है। ऊपर की हाफ में बाई देने का सूत्र होता है N B minus one upon two और नीचे के हाफ में बाई देने का सूत्र होता है N B plus one upon two. यहाँ पे ऊपर के हाफ में बाई देने का सूत्र पूछा है तो हो जाएगा N B minus one upon two. तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number A. And next question है, आहार में निम्न में से कौन सा तत्व अपोषक है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which of the following elements in food is non nutritious? तो दोस्तों अपोषक कौन है इसमें? जैसे कि यहाँ पे वसा है हमारे शरीर को ऊर्जा देता है, कार्बोहाइड्रेट हमारे शरीर को ऊर्जा देता है। जैसे कि पोषक तत्वों को कार्य के आधार पर तीन भागों में डिवाइड किया गया है। एक ऊर्जा देने वाले जैसे कि आपका कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन वसा, एक शरीर का निर्माण करने वाले टूट फूट का मरम्मत करने वाले प्रोटीन एंड शरीर की रक्षा करने वाले कौन है, विटामिन्स एंड मिनरल्स। बट यहाँ पे क्या करा, जो अपोषक है, जो पचता भी नहीं है और ऊर्जा भी नहीं देता, लेकिन करता क्या है, तब हम खाते क्यों हैं उसको? तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, आपने सही आंसर ढूंढ लिया होगा, फाइबर। फाइबर जो है अपोषक है, ये ऊर्जा नहीं देता, बट जो ऊर्जा प्रदान करने वाले हैं उनको पचाने में मदद करता है, ठीक है, अपने खुद नहीं पचता, उसको पचाने में मदद करता है, ठीक है। जो ऊर्जा नहीं प्रदान करता फाइबर दोस्तों, लेकिन ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि इनके बिना माइक्रो पोषक तत्व कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट सही से काम नहीं कर पाते। एक प्रकार का रेशा होता है दोस्तों, जैसे कि आप संतरा खाते हैं तो उसमें बीच बीच में जाली होता है, एंड आम खाते हैं तो बीच बीच में रेशा होता है। तो ये जो रेशे होते हैं, फाइबर होते हैं हमारे नट्स में, बीजों में एंड फल में, ठीक है, इन सभी में पाया जाता है। यानी जी आटा के चोकर में फाइबर पाया जाता है। तो फाइबर क्या करता है, जो हमारे ऊर्जा देने वाले पोषक तत्व हैं उनको पचाने में मदद करता है, और जो होता है हमारे आंतों की सफाई करने का काम करता है फाइबर, क्योंकि यह पचता नहीं है और पानी को अपने अंदर ऑब्जर्व करके रखता है, जिससे बॉडी में देर तक पानी बना रहता है। तो ये सभी काम है फाइबर का। फाइबर हमारे लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट होता है और इसकी कमी से बहुत सारे पेट की बीमारी हो जाती है और आंतों में सड़न पैदा होती है। और फाइबर आप अच्छे मात्रा में ले रहे हैं तो आपकी आंतों की सफाई अच्छे से होता रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पे फाइबर आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक तंदुरुस्ती की योग्यता है, physical fitness is an ability to. तो दोस्तों मैंने आपको फिजिकल फिटनेस के बारे में अच्छे से बताया हुआ है, Sports training के Playlist में जाइए और देखिए। फिजिकल फिटनेस यानी शारीरिक दक्षता या शारीरिक तंदुरुस्ती होता क्या है, इसका एक ही परिभाषा है, कैरी टू डेली टास्क, यानी कि daily routine work without any fatigue called physical fitness, यानी कि बिना थकान के दैनिक कार्य करने की योग्यता ही फिजिकल फिटनेस है, ठीक है। यानी कि दिन भर आप कार्य किए और कुछ अतिरिक्त ऊर्जा भी बच गया आपातकाल के लिए, आपातकाल स्थिति आपके पास आए तो उसको आप अच्छे से झेल सके, यही आपका फिजिकल फिटनेस है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, perform daily routine, daily activities, यानी दैनिक कार्य करना, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑसिपिटल अस्थि कहाँ स्थित होती है, where is the occipital bone located. तो दोस्तों ऑसिपिटल बोन जो होती है हमारे खोपड़ी में, स्कल में होती है, ठीक है। यहाँ पे खोपड़ी राइट आंसर हो जाएगा। हमारे खोपड़ी में कुल आठ हड्डियां होती हैं। यहाँ पे इसको नहीं बोलना चाहिए, इसको क्रेनियल बोलना चाहिए। खोपड़ी में कुल स्कल में, कपाल में उनतीस हड्डियां होती हैं, जिसमें आठ क्रेनियल यानी खोपड़ी में होती हैं और चेहरा में चार होती, चौदह होती हैं। कान में दोनों तरफ तीन तीन हड्डियां होती हैं मैलिस, इनिकस, स्टेपस, कुल छः हो गई। और एक कंठ पे होता है, गर्दन पे हायॉइड बोन। यहाँ पे खोपड़ी की हड्डी यानी क्रेनियल बोन की बात हो रही है, तो ऑसिपिटल बोन जो होती है यह हमारी खोपड़ी में होती है, क्रेनियल बोन होती है। यहाँ पे स्कल इसको नहीं लिखना चाहिए। तो खोपड़ी में जो होती है क्रेनियल बोन जो है आठ होती है, जिसमें से frontal, parietal, temporal, occipital, sphenoid and ethmoid होती है। इसमें से फ्रंटल जो होती है सामने वाला भाग एक होता है, उसके बाद पेराइटल दो होता है दोनों तरफ साइड में, और टेम्पोरल दोनों कान के तरफ होता है दो। ऑसिपिटल बोन जो होता है पीछे होता है, जो पीछे की तरफ, और स्फिनॉइड हड्डी हड्डी जो है क्रेनियल के फर्श का भाग बनाती है, और इथेमॉइड जो होता है क्रेनियल के फर्श के ऊपरी अगले भाग के साथ ही दीवार तथा नाक की छत का बनाती है, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शक्ति को बढ़ाने की प्रशिक्षण की विधि कहलाती है। The training method is increase strength is called. यहाँ पे शक्ति को, स्ट्रेंथ को इंक्रीज करने की विधि कौन है? तो दोस्तों यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, मैंने पांच ऑप्शन चुना है, उसमें से एक ऑप्शन, कौन सा ऑप्शन आप चुन रहे हैं इसमें, तो इस क्वेश्चन का ध्यान से उत्तर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन पूछाने पूछने वाला है आपके बीपीएससी में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक एक क्वेश्चन को पहले देखिए। बैलिस्टिक विधि क्या करता है? क्या शक्ति को बढ़ाने की प्रशिक्षण विधि है? No. Ballistic, static, dynamic and PNF method, ये फ्लेक्सिबिलिटी को बनाने बढ़ाने की विधि है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका गलत हो जाता है। एंड रिपीटेशन विधि क्या है दोस्तों? तो आपको मैंने फिजिकल फिटनेस या Sports training में अच्छे से बताया हुआ है कि दोस्तों रिपीटेशन विधि जो है सहनशीलता डेवलप करने की विधि है, एंड्योरेंस डेवलप करने की विधि है। यानी कि जो एंड्योरेंस डेवलप करने की चार विधियां मुख्य रूप से होती हैं, continuous method, interval method, repetition method and competition method. तो यहाँ पे आपका रिपीटेशन मेथड जो हो जाएगा एंड्योरेंस डेवलप करता है, शक्ति को डेवलप नहीं करता। तीसरा है दोस्तों सी है फॉर्टलिक विधि। तो फॉर्टलिक विधि उन्नीस सौ सैंतीस में गुस्टाव होमलर ने खोजा था एंड्योरेंस डेवलप करने के लिए, ये भी एंड्योरेंस डेवलप करता है, ये भी आपका राइट आंसर नहीं होगा। तो अब राइट आंसर होगा क्या? शक्ति को बढ़ाने की प्रशिक्षण विधि क्या कहलाती है? न बैलिस्टिक है, न रिपीटेशन है, न फॉर्टलिक है। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त में से कोई नहीं। अगर एक से ज़्यादा ऑप्शन सही होता तो उपरोक्त में से एक से अधिक लगाते, यहाँ पे कोई भी सही नहीं है तो क्या हम लगाएंगे? उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है, नॉन ऑफ the above लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हृदय मांसपेशी को कहते हैं। तो दोस्तों हृदय मांसपेशी को क्या कहते हैं?
तो हृदय मांसपेशी को एनाटॉमिकल भाषा में मायोकार्डियम बोला जाता है। क्या बोला जाता है? मायोकार्डियम बोला जाता है। हृदय मांसपेशी को एनाटॉमिकल भाषा में मायोकार्डियम बोला जाता है। दोस्तों हृदय मांसपेशी मायोकार्डियम इसको बोला जाता है, याद रखिएगा। या मायो या कार्डियोमायोसाइट्स से बनी होती है। मायोकार्डियम हृदय के सभी चार कक्षों की दीवारों में पाया जाता है, क्योंकि जो बीच वाली हृदय मांसपेशी जो है तीन मांसपेशी परतों से बनी होती है, पेरिकार्डियम यानी एपिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम। बीच में होती है, दोनों तरफ से सटा हुआ होता है, इसलिए ये चारों दीवारों को टच करती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारी श्वसन प्रक्रिया का नियंत्रण केंद्र स्थित है। The control centre of our respiratory process is located in. तो दोस्तों ये इसका भी राइट आंसर आपने दे दिया होगा कि जो हमारा मेडुला ऑब्लांगेटा होता है वो सभी, जैसे कि respiratory system and blood circulatory system, heart rate, digestive system, smooth speech, जब ठीक है, तो इन सभी को कंट्रोल करता है हमारा मेडुला ऑब्लांगेटा। कंट्रोल सेंटर होता है मेडुला ऑब्लांगेटा में। ठीक है, इस सेंटर होता है मेडुला ऑब्लांगेटा में। यानी कि मेडुला ऑब्लांगेटा क्या होता है, जितने भी जैविक क्रियाएं वाइटल फंक्शंस होती हैं उन सबको नियंत्रित करता है। हमारी इच्छाओं से इसका कोई फर्क नहीं पड़ता, हम सोते उठते जागते कुछ भी करते रहें, हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, हृदय धड़कन है, श्वसन क्रिया है, ये चलती रहती है। इन सभी का जो है नियंत्रण करता है, नियंत्रण केंद्र होता है मेडुला ऑब्लांगेटा में। ठीक है, जैसा कि हमारे मस्तिष्क के तीन भा-, भागों में बांटा गया है। ठीक है, आपको अच्छे से मैंने पढ़ाया हुआ है, fore brain, mid brain and hind brain. Fore brain यानी कि अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क एंड पश्च मस्तिष्क। अग्र मस्तिष्क के अंतर्गत हमारा सेरिब्रम यानी प्रमस्तिष्क, लिम्बिक सिस्टम, थैलेमस, हाइपोथैलेमस आता है। एंड मध्य मस्तिष्क के अंतर्गत corpora quadrigemina, cerebellum peduncle and hind brain यानी कि पश्च मस्तिष्क के अंतर्गत सेरिबेलम और मेडुला ऑब्लांगेटा आता है। सबके बारे में मैंने आपको डिटेल में बताया हुआ है, वहाँ पे जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ तिरालीस में हार्वर्ड स्टेप टेस्ट किसने विकसित किया? तो दोस्तों आप सबको पता है उन्नीस सौ तिरालीस में हार्वर्ड स्टेप टेस्ट को किसने बनाया था? ल्यूसिन ब्रोहा ने बनाया था। किसने बनाया था? ल्यूसिन ब्रोहा ने। कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस को डेवलप करने के लिए यानी सहनशीलता को विकसित करने के लिए, मापने के लिए बनाया हुआ था। तो यहाँ पे डब्ल्यू डब्ल्यू टटल ने एक गलत आंसर हो जाएगा, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू टटल ने क्या बनाया था दोस्तों? टटल पल्स रेटियो टेस्ट इन्होंने बनाया था, तो ये आपका गलत हो जाएगा। रिटेन ने नहीं बनाया था। गोस्टा होमलम ने फार्टेक मेथड को खोजा था, ये भी गलत है, ये भी गलत है और ये भी गलत है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसी तरह का क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा, आपको याद रहेगा तभी आप उसका आंसर ढूंढ पाएंगे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस ओलंपिक में टॉर्च अनुष्ठान को प्रारंभ किया गया था? In which Olympic was the torch ceremony introduced? तो दोस्तों जैसा कि सबसे पहले मशाल जलाया गया था उन्नीस सौ अट्ठाईस एम्स्टर्डम हालैंड ओलंपिक के ज्वा ज्वाला स्टेडियम के मुख्य द्वार पर। उसके बाद बत्तीस में पुनः अपनाया गया, लेकिन प्रथम बार टॉर्च यानी कि आधिकारिक तौर पर मशाल जलाया गया तो उन्नीस सौ छत्तीस बर्लिन ओलंपिक में। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बर्लिन उन्नीस सौ छत्तीस। और टॉर्च अनुष्ठान को शुरुआत करने का श्रेय कार्ल डाइम को जाता है। और यहाँ पे क्वेश्चन एक और पूछता है कि पहली बार ओलंपिक मशाल को किस महिला ने, महिला महिला महिलाओं में सबसे पहली बार किस महिला ने फहराया, जलाया? तो उन्नीस सौ अड़सठ में मैक्सिको सिटी ओलंपिक में पहली बार नेमी एनरिक्वेता वासिलोसेटोले मैक्सिको की महिला ने मशाल से ज्वाला प्रज्वलित की। और दोस्तों उन्नीस सौ छत्तीस में ही बर्लिन ओलंपिक से ही विजेता खिलाड़ियों के नाम स्टेडियम की दीवारों पर लिखा जाने लगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोप्रियोसेप्टिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलिटेशन तकनीक संबंधित है। तो यहाँ पे आपने सही आंसर टिक कर दिया होगा। तो यह किससे संबंधित है दोस्तों? तो यह फ्लेक्सिबिलिटी से संबंधित है। किससे रिलेटेड है? फ्लेक्सिबिलिटी से। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा लचीलापन यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी।
फ्लेक्सिबिलिटी यानी लचीलापन को डेवलप करने की मुख्य रूप से चार विधियां हैं, जैसे ballistic method, static method, dynamic method and PNF method. Ballistic method में क्या होता है कि सबसे पुरानी विधि होती है, इसमें जोड़ों के कोणों में वृद्धि लयात्मक यानी रिदमिक और काउंटिंग के साथ की जाती है, जैसे कि स्ट्रेचिंग व्यायामों में, लयबद्ध बाउंसिंग में, स्विंग आदि में। और स्टैटिक मेथड में क्या होता है कि अपने कोण में वृद्धि करके यानी अधिकतम सीमा तक वृद्धि करके उसे कुछ समय के लिए होल्ड करके रोकते हैं। जैसे कि आपको क्वेश्चन में आया हुआ अगर सबसे बेस्ट लचीलापन विकसित करने की विधि कौन सी है, तो holding, stretching and holding method आपका वहाँ पे देता है हमेशा। जब पीएनएफ मेथड नहीं रहेगा तो स्ट्रेचिंग एंड होल्डिंग मेथड आपका राइट होगा। जब पीएनएफ दिया रहेगा तो सबसे उच्च स्तर पर पीएनएफ दिया रहता है। डायनामिक मेथड क्या होता है, जोड़ों में कोण में वृद्धि गति के साथ किया जाता है। एंड पीएनएफ मेथड का होता है प्रोप्रायोसेप्टिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलिटेशन तकनीक क्या है, इसको शॉर्ट में पीएनएफ बोलते हैं। यह लचकता बढ़ाने की सर्वोत्तम विधि होती है। प्रोप्रायोसेप्टिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलिटेशन में यह उच्च स्तर की खिलाड़ी द्वारा लचीलापन हासिल करने में सहायता करता है। इसमें अधिकतम पेशी शिथिलन हासिल करने के एक प्रयास में इसे भी खींचने से पहले पेशी संकुचन का प्रयोग शामिल होता है ताकि पेशी को अधिक से अधिक शिथिल किया जा सके। यह पेशी को रिसेप्टर ऑर्गन में तथा गतिविधियों के रेंज को बढ़ाने में सहायता करता है। And next and last question है आज के सेशन का, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन पैंक्रियाज द्वारा निकाला जाता है, यानी which of the following hormone is secreted by pancreas. तो दोस्तों जो हमारा पैंक्रियाज होता है वह पैंक्रियाज में जो है एक मिक्स्ड ग्लैंड है, यह हार्मोन और एंजाइम दोनों स्रावित करता है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है कि कौन सा हार्मोन पैंक्रियाज के द्वारा निकाला जाता है, तो यहाँ पे आपको केवल हार्मोन पर ध्यान देना है। तो यहाँ पे पैंक्रियाज मिक्स्ड ग्लैंड है, हार्मोन और एंजाइम दोनों स्रावित होता है। तो हार्मोन यहाँ पे कौन कौन से स्रावित होते हैं, जैसे कि पैंक्रियाज के लैंगरहैंस की दीपिकाओं से चार प्रकार की कोशिकाएं होती हैं, यानी कि हार्मोन्स निकलता है, जैसे कि अल्फा कोशिकाओं से ग्लूकागॉन हार्मोन निकलता है जो यकृत को उत्प्रेरित करता है और ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है और इसके कारण रक्त में ग्लूकोज का स्तर बढ़ता है। दूसरा होता है बीटा सेल, बीटा कोशिका। बीटा कोशिका से इंसुलिन हार्मोन उत्पन्न होता है और यह जल में घुलनशील होता है इंसुलिन हार्मोन, और जिंक इसे उत्तेजित करता है, जिंक प्रोटीन, जिंक जस्ता जो है, और इंसुलिन जो है रक्त में उपस्थित ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलता है।
और इसके कारण रक्त में ग्लूकोज का स्तर कम हो जाता है। इसी प्रकार जब इंसुलिन की मात्रा कम हो जाती है तो जो ग्लूकोज जो है ग्लाइकोजन में कन्वर्ट नहीं हो पाता है, जिससे रक्त में जो है ग्लूकोज तैरने लगता है, जिसे डायबिटीज या मधुमेह कहा जाता है। तीसरा होता है डेल्टा कोशिकाएं, जिससे सोमेटोस्टेटिन हार्मोन उत्पन्न होता है। सोमेटोस्टेटिन हार्मोन क्या करता है, वो ग्लूकागॉन एंड इंसुलिन दोनों के अत्यधिक स्राव को बैलेंस करके रखता है एंड पचे हुए भोजन को पचाने का काम करता है। ठीक है, एंड एफ सेल से पॉलीपेप्टाइड नामक हार्मोन निकलता है। तो इतने सारे हार्मोन निकलते हैं पैंक्रियाज से, कौन कौन, ग्लूकागॉन अल्फा कोशिका से, इंसुलिन बीटा कोशिका से, सोमेटोस्टेटिन अल्फा डेल्टा कोशिका से, पॉलीपेप्टाइड एफ कोशिका से। तो यहाँ पे केवल हार्मोन की बात किया है, तो हार्मोन में चार हार्मोन आप ग्लूकागॉन, इंसुलिन, सोमेटोस्टेटिन, पॉलीपेप्टाइड हो गया। और आपका जब एंजाइम की बात करेगा तो amylase, lipase, trypsin, protease, phospholipase, esterase स्रावित होता है। यहाँ पे ओनली हार्मोन पूछा है तो क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे इंसुलिन निकलता है अग्नाशय के बीटा सेल से एंड ग्लूकागॉन निकलता है अग्नाशय के अल्फा सेल से। तो यहाँ पे दो ऑप्शन आपका राइट हो रहे हैं, ए और सी, ए और सी। बी आपका लाइपेज एंजाइम है, हार्मोन नहीं है। तो यहाँ पे ए और सी राइट हो रहा है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, उपरोक्त में से एक से अधिक। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट होगा, उपरोक्त में से एक से अधिक, यानी more than one of the above. दोस्तों ये था आज के सेशन में पंद्रह एमसीक्यू क्वेश्चंस। जैसे आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं बीपीएससी में, उसी प्रकार के टाइप्स के मैंने ऑप्शन बनाया हुआ है कि आपको पहले से प्रैक्टिस रहे। तो दोस्तों इसी तरह आप प्रैक्टिस करते रहिए मेरे साथ, परीक्षा होने तक मैं सब कंप्लीट करा दूंगी और दोनों टाइम वीडियो अपलोड करने की कोशिश करूंगी और अच्छे से आपको प्रिपरेशन करते रहिए। और एक इस समय का जो समय आपके लिए सबसे ज़्यादा मूल्यवान है, तो अपने पर ध्यान दीजिए, सभी काम को छोड़ दीजिए पंद्रह दिन। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।